अगर जुआ में हमेशा जीतना है, जुआ में जीत करके मालामाल होना है, तो आज का ये वीडियो पूरा ध्यान से देख लीजिएगा, नहीं तो ज़िंदगी भर ऐसे ही रह जाओगे, रोते रह जाओगे, पछताते रह जाओगे, लेकिन जुआ में कभी भी नहीं जीतोगे। मैं आपको एक छोटी सी बात बतला देता हूँ। एक गरीब परिवार की ये कहानी है। एक छोटा सा लड़का था जिसका नाम था संजय। वो जुआ खेलने की शौकीन मिजाज था उनका। उन्होंने जुआ खेलने में बहुत ही उनका मस्ती होता था, बहुत ही आनंद आता था और जुआ बहुत बार उन्होंने खेलता था। वो लड़का जुआ बहुत ही बार खेलता था लेकिन जीत नहीं पाता था। वैसे ही आपकी भी कहानी कह रहा हूँ। मान लीजिए आप भी जुआ खेलते हैं लेकिन जीत नहीं पाते हैं और आप देखिएगा जब भी नहीं जीतते हैं, जीतने के बगैर आप पैसे हार जाते हैं और हार करके परेशान हो जाते हैं, तो आपके मन में ये भी सवाल उठता होगा कि अरे अब हम क्या करें, कैसे करें, किस उपाय को करें जिससे कि मेरा जुआ में जीत हो। इतना ही नहीं, जब आप पैसे हार जाते होंगे तो आपके साथ ही पड़ोसन ये कहते होंगे कि अरे दुनिया में कुछ नहीं कर पाएगा, बस गिरा का गिरा इंसान रह जाएगा या किसी और ताने से आपको मारता है। लेकिन देखिएगा सामने वाला इंसान जब किसी को ताना मारता है, जब किसी का इंसल्ट करता है, बेइज्जत करता है, तो बहुत ही फुट फुट कर रोता है और रोता है इसलिए, और ये भी कहता है कि मैं कुछ ना कुछ गलत किया हूँ, ये भगवान हमें कुछ रास्ता दिखाइए, कोई मुझे रास्ता दिखाए। लेकिन मैं आपको कहूँगा इस दुनिया में गलत के रास्ते पे सब कोई आपको चढ़ाने की कोशिश करेगा, जाने की कोशिश करेगा, लेकिन सही मार्ग पे आपको ले जाने वाला कोई नहीं होगा। बस तुम हो और तुम्हारा दिमाग है जो कि तुम्हें शांति पूर्वक अस्थायी जगह पे लेकर जा सकता है। अगर जुआ में बारे बार जीतना है तो मेरे भक्तों बस आज के वीडियो पूरा ध्यान से देखिएगा और जुआ खेलने से पहले बस चुपचाप किसी को ना बतलाइएगा और चुपचाप इस टोने टोटके को कर लीजिएगा, फिर आपको जुआ खेलने चले जाना है। क्या करना है? जुआ खेलने चले जाना है, जुआ खेलने लगना है, फिर चमत्कार देखिएगा। जिसने आपको खराब समझता है, जुआ में इतने पैसे आप जीत जाएंगे कि उनके नज़र में आपकी इज्जत बढ़ जाएगी और आप मालामाल हो जाएंगे, रोडपति से करोड़पति बन जाएंगे। इस दुनिया में कौन ऐसा पुरुष नहीं होगा जो कि नहीं चाहता होगा कि मेरे पास घर हो, गाड़ी हो, मकान हो, बंगला हो, इत्यादि सब कुछ हो। आप ही सोचते होंगे, लेकिन ये सब कैसे होगा? जब आप जुआ खेलिएगा तभी। ना आप पढ़े हैं ना लिखे हैं, थोड़ा मोड़ा मैं जानता हूँ पढ़े भी होंगे आप सभी में से कुछ लोग, लेकिन पढ़ करके अनपढ़ बन चुके हैं। कोई कोई काम करेंगे, जैसे खेत में कुदाली चलाएंगे, और घर बनने वाले के क्या कहा जाता है? लेबर। लेबर में कमाई करेंगे तो उसमें कितना कमाएंगे? दो सौ ना, चार सौ ना, पाँच सौ, इससे ज़्यादा नहीं कमाएंगे। लेकिन जुआ में जीतेंगे तो मालेमाल हो जाएंगे, आपका सोया हुआ किस्मत भी जग जाएगा और आप मालेमाल हो जाएंगे। कैसे जुआ में जीतना है चलिए हम आपको बतलाते हैं। उसके पहले मैं आप सभी को बतला दूं, हम हैं Tantrik Love Guru और आप सभी देख रहे हैं मेरा नहीं अपना प्यारा चैनल Tantrik Love Guru के चमत्कारी टोने टोटके। देखिएगा, सबसे पहले इस उपाय को करना है मंगलवार के दिन या रविवार के दिन। किस दिन? मंगलवार के दिन या रविवार के दिन। जैसे ही कीजिएगा उसके पहले मात्र एक लवंग लीजिएगा। क्या लीजिएगा? एक लवंग, जिसका प्रयोग पूजा पाठ, जादू टोना, तंत्र मंत्र में किया जाता है। वैसे ही आपको एक साबुत फूल वाला लवंग लेना है। उस लवंग को लेने के बाद थोड़ी सी मात्रा में कुमकुम चंदन जो होता है, लाल चंदन, उससे कुमकुम आपको चंदन लेना है थोड़ी सी मात्रा में। जैसे ही कुमकुम चंदन लीजिएगा, उसको लेकर के आप कहीं भी अस्थायी जगह पे बैठ जाइएगा, जहां आपको रोकने वाला, टोकने वाला, बोल बात करने वाला कोई भी इंसान नहीं होना चाहिए। फिर आप बगल में इधर या इधर या इधर चार से पांच अगरबत्ती जला दीजिएगा। फिर आप पूरब दिशा की तरफ में घूम जाइएगा और उस लवंग को निकालिएगा अपने पर्स से, पॉकेट से और अपने सर से, बस इस प्रकार से, इस प्रकार से इक्कीस बार उछड़िएगा अपना नाम लेकर के और पैर की तले से उतार करके उस लाल चंदन में इस प्रकार से, इस प्रकार से स्पर्श कीजिएगा और बोलिएगा ओम त्रिकाय नमः, ओम त्रिकाय नमः, ओम त्रिकाय नमः। इस मंत्र का जाप आपको लौंग को चंदन में स्पर्श करते हुए, मिलाते हुए सिर्फ एक सौ आठ बार करना है। कितने बार इस मंत्र का जाप करना है? एक सौ आठ बार। जैसे ही मंत्र जाप होगा ये सिद्ध होगा टोटका। ऐसा नहीं समझना है कि मंत्र हम क्या बोले, चलो कुछ टोने टोटके कर लेते, नहीं, इसी मंत्र से सिद्ध होगा ये टोना टोटका। मैं आप सभी को बतला दूं, आज से दो सौ अढ़ाई सौ वर्ष पहले मंत्र से ही किसी भी देवी देवताओं को खुश किया जाता था, प्रसन्न किया जाता था, बुलाया जाता। लेकिन आज का भी मंत्र कोई खास नहीं है, बहुत ही ताकतवर है आज के भी मंत्र में। जैसे आप सब देखे होंगे, जब किसी का प्रेम बंधन, शादी विवाह होता है या पूजा पाठ होता है, उसमें मंत्र का प्रयोग जरूर किया जाता होगा। वैसे ही इस मंत्र का जाप कर देना है। फिर उस लवंग को आपको उसी में कुमकुम चंदन में लपेट करके कागज सहित बंद कर देना है। उसके बाद रात को जब भी सोइएगा उस समय अपने ताकिए के नीचे दबा करके सोइएगा और सुबह में जैसे ही जगिएगा नहा धोआ कर तैयार हो जाइएगा, अपने बीच आंगने में बैठ जाइएगा चुपके चोरी से।
जैसे ही बैठिएगा अपने बीच आंगने से मिट्टी उठा करके उस चंदन में, उस लौंग में रख करके बंद कर लीजिएगा। फिर आप जहाँ भी मन करे, जहाँ भी इच्छा करे, वहाँ जुआ खेलने जाइएगा। लेकिन जैसे ही जाइएगा आप बैठे टीम के आसपास में से इस प्रकार से घूमिएगा। मान लीजिए ये आपकी टीम बैठे हैं, मान लीजिए ये टीम आपकी बैठी है, बस थोड़ी सी मात्रा में इस प्रकार से घूमेंगे, इस प्रकार से घूमेंगे और घूमते घूमते जुए जीत की बारी बोलेंगे। उसके बाद में बोलेंगे हे त्रिकाय भगवान मुझे जुआ में जिता दीजिए। उसके बाद में पूरब दिशा की तरफ में घूम करके सात बार फूंक मार दीजिए, फिर चमत्कार देखिए। जुआ जब भी खेलिएगा उस समय या कभी भी आपका ही जीत होगा, मेरा वादा है आपसे, मैं गारंटी देता हूँ। ये जुआ जीतने का बहुत ही सटीक और सरल उपाय है जिसको अब तक आपको किसी ने भी नहीं बतलाया होगा।